ਜਸ ਟੀਵੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗਗਨਦੀਪ ਚੌਹਾਨ। ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਸਰਹੱਦਾਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਸਭ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਉਹੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ, ਉਹ ਬੇਹੱਦ ਖਾਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਸ ਬ੍ਰੌਡਕਾਸਟਿੰਗ ਤੇ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖੇਤੀ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਭਲਾਈ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੋਮਰ ਜੀ। ਤੋਮਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ।
नमस्कार, बहुत धन्यवाद।
ਅ, ਤੋਮਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਸਿੱਧਾ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ। ਅ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਫੀਲ ਕਰੋਗੇ ਜਾਂ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਰਾਂ?
यहाँ थोड़ा हिंदी करके करेंगे तो ठीक।
जी ठीक। अ, एक बहुत सीधा सा सवाल है, इस वक्त सबके मन में वो सवाल है और पूरा देश भी जानना चाहता है, क्या इस स्थिति का कोई हल निकलेगा?
देखिए, पंजाब और हरियाणा
जी
का कृषि के क्षेत्र में जो योगदान है वो अविस्मरणीय है और इसके कारण पूरा देश और भारत सरकार पंजाब के किसानों को बहुत ही सम्मान की दृष्टि से और संवेदनशीलता की दृष्टि से देखती है। जहाँ तक आंदोलन का प्रश्न है तो आंदोलन के प्रति भारत सरकार पूरी तरह से संवेदनशील है। किसान सर्दी के मौसम में, कोविड के संकट में इतना कष्ट झेल रहे हैं, इसका हमें भी दुख है। प्रधानमंत्री जी ने सभी किसानों को आग्रह किया है कि जब वो सरकार से बात करना चाहें तब सरकार तैयार है। मैंने भी अपने स्तर पर पाँच छः चरण वार्ता की।
जी।
गृह मंत्री जी ने भी हस्तक्षेप किया वार्ता में,
हम्म।
लेकिन अभी हम लोग निर्णय तक नहीं पहुंच पाए।
जी।
लेकिन किसान और किसान यूनियन पर मुझे पूरा भरोसा है, क्योंकि सरकार ने यह बात दृढ़तापूर्वक कही है कि कानून के भीतर कौन सा ऐसा प्रावधान है जो किसान को नुकसान करता हो।
हम्म।
उस हर प्रावधान पर सरकार विचार करने के लिए ओपन है, खुले मन से विचार करेगी और यदि आवश्यकता है तो उसके परिवर्तन की दिशा में भी विचार करेगी।
हम्म।
मुझे आशा है किसान यूनियन भारत सरकार के प्रस्ताव पर विचार करेगी, तारीख तय करेगी और हम लोग वार्ता के माध्यम से निर्णय तक पहुंचेंगे और समाधान करने में सफल होंगे, ऐसा मुझे पूरी आशा है।
तोमर साहब, सवाल बहुत इसी से जुड़ा हुआ है। आप कह रहे हैं कि किसान यूनियन तय करे कि किस तारीख को बातचीत करनी है। पहले के जो पांच छह चरण हुए उसमें सरकार तारीख तय करती थी, तो इस बार किसान यूनियन के पाले में गेंद क्यों?
नहीं, ऐसा नहीं है। इससे पहले भी जब हमारी वार्ता शुरू नहीं हुई थी तब भी किसानों से ही समय सीमा तय की थी, लेकिन शुरुआत की वार्ता के दौर में स्वाभाविक रूप से पहल सरकार ने करना चाहिए थी, तो सरकार ने निमंत्रण भेजा, उनसे तारीख तय की, समय तय किया।
जी। जी।
दोनों तरफ से जब चीज़ तय होती है तभी होती है।
जी।
और उसके बाद वार्ता निरंतर चली रही थी और हम लोगों ने 9 तारीख को सरकार की ओर से ठोस प्रस्ताव किसान यूनियन को भेज दिया।
हम्म। जी।
उसके बाद बातचीत करने का जो समय है वो इसलिए किसान यूनियन को आग्रह सरकार ने किया है कि चूँकि वो उस प्रस्ताव पर विचार करें, उस प्रस्ताव में और क्या संशोधन चाहते हैं, उन प्रस्ताव में क्या और जोड़ना चाहते हैं, क्या घटाना चाहते हैं, तो विचारपूर्वक जब उनका विचार पूरा हो जाए तो वो हमको बता दें।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी। किसान यूनियन तो ये कहती है कि हम प्रस्ताव को पूरी तरह से खारिज करते हैं और हम जो मांग इस वक्त कर रहे हैं, जो आंदोलन कर रही है यूनियन से, उनका ये कहना है कि आप कानून या तो वापस ले लीजिए और उसके बाद हम बातचीत आगे करें, उसके बाद आगे का क्या स्थिति, जो मौजूदा स्थिति है उसमें कैसे सुधार हो, इस पर आगे कदम बढ़ाए जाए।
मैं समझता हूँ कि जो आम किसान है उसको कृषि सुधार बिलों से कोई दिक्कत नहीं है। देश भर में कृषि सुधार बिलों का स्वागत हो रहा है।
जी।
देश भर से अनेक किसान यूनियन के नेता आ रहे हैं, एफपीओ आ रहे हैं, अपनी बात कह रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
इन रिफॉर्म पर किसी प्रकार का बदलाव न किया जाए, इसके लिए भी वो अपने प्रभाव का इस्तेमाल कर रहे हैं और कानून का समर्थन कर रहे हैं।
हम्म।
और इसलिए हम लोगों ने पंजाब के किसान यूनियन से जब बात की तो हमने उनको कहा है कि कानून रिपील हो ना हो ये सवाल नहीं है, सवाल ये है कि कानून का कौन सा प्रावधान किसान को नुकसान करता है।
जी। हम्म। हम्म।
भाई वो भी किसान का नेतृत्व कर रहे हैं, भारत सरकार का कृषि मंत्रालय भी किसानों के लिए ही समर्पित है।
जी।
तो अगर हमने कोई कानून बनाया है तो उस कानून में कोई गलती है, कोई सुधार की आवश्यकता है, तो वो सुधार तो सामने आए, वो गलती तो सामने आए।
आप ये मानते हैं कि कहीं ना कहीं कोई आप ये मानते हैं कि कहीं ना कोई खामी रह गई है जिसकी वजह से स्थिति बनी?
नहीं, मैं ऐसा मानता हूँ कि इसमें मेरी दृष्टि से कोई खामी नज़र नहीं आती और इस कानून को, कानूनों को लेकर राज्यसभा और लोकसभा में भी
जी।
चार चार घंटा चर्चा हुई।
जी।
सब दल के लोगों ने अपना विचार व्यक्त किया, प्रावधानों पर किसी ने कोई आपत्ति नहीं की।
जी। हम्म।
ये कानून भी आए तो कोई आज ऐसा नहीं है कि एकदम आ गई।
जी जी।
इन कानूनों के पीछे 20 साल की एक्सरसाइज है।
हम्म।
स्वामीनाथन साहब ने एक्सरसाइज की, नेशनल फार्मर कमीशन ने एक्सरसाइज की, तमाम सारे किसान संगठनों ने इसकी मांग की। और जब ये कानून आ गए तो बहुत सारे किसान संगठनों ने इन कानूनों का स्वागत किया, समर्थन किया।
हम्म।
राजनीतिक दल की दृष्टि से अगर देखेंगे तो कांग्रेस यूपीए की सरकार के समय में भी इस प्रकार के रिफॉर्म करने की समर्थक थी और उन्होंने इसलिए अपने मैनिफेस्टो में भी इसको स्थान दिया।
हम्म।
पंजाब का जब चुनाव हुआ तो आप पार्टी ने भी अपने मैनिफेस्टो में इस प्रकार के रिफॉर्म की बात कही। अब क्षुद्र राजनीतिक स्वार्थों के लिए, किसानों को गुमराह करने के लिए वो अपनी बात से पलट रहे हैं, ये दुर्भाग्यपूर्ण है राजनीतिक क्षेत्र में।
तोमर साहब, एक सवाल यहाँ ये उठता है कि जब आप ये कहते हैं कि कांग्रेस भी इस तरह से करना चाहती थी, आम आदमी पार्टी भी इसी तरह से करना चाहती थी, बीजेपी एक तरफ ये कहती है कांग्रेस की नीतियों ने देश को इस हालात में ला दिया है, और वहीं दूसरी तरफ आप कहते हैं कांग्रेस ये करना चाहती थी और वही चीज अगर आज बीजेपी कर रही है तो फिर दोनों में फर्क लोग कैसे महसूस करें?
देखिए, फ़र्क इसलिए महसूस करना पड़ेगा कि कांग्रेस ऐसा सोचती थी, ये एक अलग पक्ष है।
हम्म।
कृषि क्षेत्र में सुधार कैसे आए,
जी।
इस बात की शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री थे तब हुई और उस समय अटल जी ने ही स्वामीनाथन आयोग का गठन किया।
जी। जी।
2006 में स्वामीनाथन साहब ने अपनी रिकमेंडेशन सबमिट की, उसमें ये रिकमेंडेशन थी और नेशनल फार्मर कमीशन बना, उसने भी इसको रिकमेंड किया।
हम्म। जी।
मुख्यमंत्री हुड्डा जब थे तो हुड्डा साहब की अध्यक्षता में समिति थी, उसमें पंजाब के मुख्यमंत्री थे, हुड्डा साहब थे, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री थे और भी एक दो मुख्यमंत्री थे। मुख्यमंत्रियों की समिति ने भी ये रिकमेंडेशन की।
जी।
इससे पहले जब कांग्रेस की सरकार महाराष्ट्र में थी तब महाराष्ट्र के कृषि मंत्री पाटिल साहब थे, उनकी अध्यक्षता में दस राज्यों के कृषि मंत्रियों की समिति बनी, उसने भी इन रिकमेंडेशन को किया।
जी। हम्म।
श्वेतकारी संगठन के नेता शरद जोशी साहब लगातार इन रिकमेंडेशन पर मांग कर रहे थे।
जी।
देश के बड़े नेता आज हम सबके बीच में नहीं है, महेंद्र सिंह टिकैत साहब, वो इस प्रकार के रिफॉर्म की बात कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
इन सब लोगों ने यूपीए सरकार को भी कहा था कि रिफॉर्म करो।
जी।
और यूपीए सरकार इस रिफॉर्म की समर्थक थी।
जी।
ये यूपीए सरकार और कांग्रेस के दिमाग की उपज नहीं थी।
हम्म।
ये ये उपज जो है कृषि सुधारों के लिए जो अनेक विद्वान समर्पित थे, उनकी उपस्थिति, उनकी बात को, स्वामीनाथन साहब की बात को आगे बढ़ाने का समय समय पर अनेक फोरम पर प्रयत्न हुआ, लेकिन यूपीए कहती रही, कर नहीं पाई।
हम्म। हम्म। जी।
और फिर उसके बाद उन्हें लगता था कि ये अच्छी चीज़ है और किसानों के जीवन में इसी से बदलाव आएगा, तो फिर उन्होंने उसको अपना मैनिफेस्टो में स्थान दिया।
जी। लेकिन जी।
ले, लेकिन दूसरा, जहाँ तक एनडीए या मोदी सरकार का सवाल है, तो कुल मिला के हम किसी भी चीज़ को वोट की दृष्टि से तोल-मोल नहीं करते और देश के हित या किसी वर्ग के उत्थान के लिए कभी किसी के दबाव और प्रभाव में प्रधानमंत्री मोदी नहीं रहते।
जी। जी। जी।
इसलिए वो लोग बात करते रहे, समर्थन भी करते रहे, मैनिफेस्टो में भी डालते रहे, लेकिन वो कर नहीं पाए।
हम्म। हम्म।
और मोदी जी लगातार कृषि सुधारों के समर्थक थे। जब उन्हें अवसर मिला तो उन्होंने दृढ़तापूर्वक इन रिफॉर्म को कर दिया और इस नीयत से किया है कि यह रिफॉर्म किसानों के जीवन स्तर में स्थायी बदलाव लाने वाले होंगे और कृषि के क्षेत्र को समृद्ध बनाने में अपना योगदान देंगे।
इस रिफॉर्म के बाद किस तरह की आज़ादी आप देखते हैं जो किसानों को अभी मिली है, जो पहले नहीं थी?
स्वाभाविक रूप से अगर आप देखेंगे तो आज जो वर्तमान व्यवस्था चल रही थी उसमें किसान को अपनी उपज को मंडी में ले जाकर बेचने के लिए बाध्य होना पड़ता था।
जी।
वो दूसरे राज्य में अपने उत्पादन को नहीं बेच सकते थे, अपने घर से अपने उत्पादन को नहीं बेच सकते थे, अपनी कीमत वो स्वयं तय नहीं कर सकते थे। मंडी में अपने उत्पादन को लाते थे, वहाँ पर लाइसेंसी व्यापारी उनका उपज का ऑक्शन करते थे और ऑक्शन से जो भाव तय हो जाता था वो चाहे न चाहे किसान उसी भाव पर बेच के जाने के लिए मजबूर होता था, क्योंकि एक बार वो लॉजिस्टिक खर्च लाने के लिए दे चुका है, अब भाव मन का नहीं है तो फिर दोबारा परिवहन लागत लगाए और दोबारा घर ले जाए और फिर मंडी में दोबारा आए।
जी। हम्म।
तो ऐसे खर्च से बचने के लिए किसान शाम को जो भाव लग जाता था, चाहे वो कम हो, उस पर बेच के जाने के लिए बाध्य होता था। आज ये नया एक्ट जब बन गया है तो किसान अपने घर से भी, अपने वेयर हाउस से, अपने खेत से किसी को भी और देश में कहीं के लिए भी और अपने इच्छा की कीमत पर अपने उत्पादन को बेच सकता है।
जी।
और दूसरा, नए कानून के मुताबिक मंडी परिधि के बाहर इस खरीद बिक्री पर कोई टैक्स नहीं होगा और पूरा अंतर्राज्यीय खरीद बिक्री का बाज़ार इससे खुल जाएगा और किसान को वाजिब दाम मिल सकेंगे, किसान की ताकत बढ़ेगी।
जी।
जब मंडी का टैक्स सामने नहीं होगा तो निश्चित रूप से अभी जो मंडी का टैक्स व्यापारी देता है वो कुल मिला के टैक्स को जब वो माल खरीदता है उसी में जोड़कर देखता है, तो अब उसका भी फ़ायदा किसान को मिलेगा। तो किसान इस प्रकार से पूरी तरह स्वतंत्र हो गया है, कोई लाइसेंस नहीं, कोई इंस्पेक्टर राज नहीं, कोई बैरियर नहीं, पूरे देश में एक मार्केट के रूप में ये कानून हर किसान को स्वतंत्रता देता है कि वो अपना उत्पादन कहीं भी बेच सके।
दो तीन सवाल इससे जुड़े हुए हैं। एक तो जब आप कहते हैं किसान अपनी मर्जी की कीमत पर बेचेगा, किसान कहते हैं कि हमें मर्जी की कीमत चाहिए नहीं, सरकार एक एमएसपी फिक्स कर दे और उसे लीगल कर दे कि इससे कम कोई खरीदेगा ही नहीं, क्योंकि जो छोटी जमीन वाला किसान है, देश का अस्सी प्रतिशत किसान ऐसा है जो कम जोत वाला है, जिसके पास उतने बड़े खेत नहीं है, उसकी अपनी मर्जी कहाँ तक चलती है, सवाल इस बात को लेके भी। और इसीलिए किसान कहते हैं कि एमएसपी आप लीगलाइज कर दीजिए कि उससे कम पे कोई खरीदे ही ना। क्या ऐसा सिस्टम क्यों नहीं बना सकते?
देखिए, दरअसल क्या है कि एमएसपी का इन कानूनों से कोई संबंध नहीं, एक बात। दूसरी बात यह है कि एमएसपी भारत सरकार का प्रशासकीय निर्णय है और वो एमएसपी जारी रहेगी। इसके लिए लोकसभा और राज्यसभा में मैं स्वयं भी कह चुका हूँ और देश के प्रधानमंत्री भी पूरे देश को आश्वस्त कर चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लागत पर 50% मुनाफा जोड़कर एमएसपी घोषित करने का निर्णय हुआ। इसलिए हर साल एमएसपी एक मैकेनिज्म के द्वारा बढ़ती है, उसका फ़ायदा देश भर के किसानों को मिल रहा है।
हम्म
हमने सरकारी खरीद का वॉल्यूम भी बढ़ाया है और इस बार ही अगर हम देखें तो धान की खरीद लगभग 400 लाख मीट्रिक टन के आसपास हुई है, जिसमें 202 लाख टन तो पंजाब के किसानों से ही खरीद हुई है।
हम्म
और गेहूं और धान की खरीद होती थी, नरेंद्र मोदी जी ने ही उसको दलहन और तिलहन को भी जोड़ा और आज दलहन और तिलहन की भी खरीद पूरे देश भर में की जा रही है, उसका फ़ायदा भी किसानों को मिल रहा है। जहाँ तक एमएसपी का कानून बनाने का सवाल है तो वो कानून पहले भी नहीं था, आज भी नहीं है और प्रशासकीय निर्णय अच्छे से चल रहा है, एमएसपी बढ़ रही है, किसानों को उसका फ़ायदा मिल रहा है। और जो एक्ट का विषय है वो एक्ट का एमएसपी से कोई संबंध नहीं है।
हम्म।
एमएसपी पर खरीद होगी, मंडी में खरीद होगी, वो रेट किसानों को मिलेगा, लेकिन उसके बाद जो चीज़ बचती है मार्केट में वो खुले रूप में व्यक्ति बेच सके या फिर एमएसपी से ज़्यादा किसी को रेट मिले तो भी बेच सके।
हम्म। सवाल सर यही है, बिहार जैसा राज्य है जहां पर मक्का का एमएसपी आपने सत्रह अठारह सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से कर दिया फिक्स, लेकिन वहां का किसान जो उसको सात आठ सौ रुपये में बेचने में मजबूर होना पड़ता है क्योंकि वहां उसको उतनी कीमत मिल ही नहीं पाती। इसी तरह से धान की कीमत जो है उतनी, जितनी कीमत एमएसपी में फिक्स की जाती है उतनी कीमत किसान तक पहुंच नहीं पाती। जो छोटा किसान है वो उसके खिलाफ आवाज भी नहीं उठा पाता। इसलिए अगर किसान ये कहते हैं कि आप जब रिफॉर्म की बात कर रहे हैं, किसान के लिए कृषि सुधार की बात कर रहे हैं, आप इतना बड़ा एक पूरा, आप ये कहें कि पूरा एक चित्र लेकर चल रहे हैं, बड़ा एक तस्वीर है, तो किसान के लिए फिर एमएसपी भी लीगलाइज क्यों ना हो जाए?
देखिए, दरअसल क्या है, नए कानून कृषि के क्षेत्र में बने तो उसका क्रियान्वयन और परिणाम आने में समय लगता है।
जी। हम्म।
जो लोग बिहार का उदाहरण देते हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, पंजाब में तो एमएसपी पूरा मिल रहा है, पंजाब के किसान को तो कहीं जाना नहीं पड़ रहा, एक एक दाना खरीदा जा रहा है, फिर पंजाब में अनरेस्ट क्यों है और बिहार में नहीं खरीदा जा रहा है, और अगर वहाँ कम मिल रहा है तो अनरेस्ट क्यों है, क्यों नहीं है?
हम्म। क्योंकि पंजाब के किसान को कहीं ना कहीं ये लगने लगा कि हमारी हालत कहीं बिहार के किसान जैसी ना हो जाए।
नहीं नहीं, ऐसा कैसे होगा? ऐसा सो, सो, ए, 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 ऐसा सोचने का कोई सवाल ही नहीं है।
वहां पे क्योंकि एपीएमसी कानून खत्म हुआ, मंडियां खत्म हुई, तो बिहार का किसान उस लेवल पे आ गया।
बिहार के किसान ने कोई शिकायत नहीं की, बिहार के मुख्यमंत्री ने इन कानूनों का समर्थन किया है और बिहार के किसानों को किसी भी प्रकार की शिकायत नहीं है। इन कानून के आने के बाद आंदोलन के चलते हुए बिहार में चुनाव हुआ तो भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू गठबंधन जीता, दुष्प्रचार करने वाले परास्त हुए। अभी राजस्थान में चुनाव हुआ जिला पंचायतों का, तो बगल में ही आंदोलन चल रहा है और बगल में चुनाव हो रहा है, तो जो किसान है वो मतदाता भी तो है। वहाँ भी भारतीय जनता पार्टी ग्रामीण क्षेत्र के चुनाव में अच्छी सफलता प्राप्त की। तो आज देश भर में अगर कहीं भी आंदोलन नहीं हो रहा है, यह इस बात का परिचायक है कि इन कानूनों को बहुत अपेक्षा से देश भर के लोग देख रहे थे, अब उनकी अपेक्षा पूरी हुई है और इसके क्रियान्वयन के बाद अच्छा परिणाम आए, लोग इसका इंतजार कर रहे हैं।
सर, आपका राजनीतिक करियर बहुत लंबा रहा है, आपने राजनीति को बहुत नज़दीक से देखा। अभी आपने जो बात की कि चुनाव हुए, नतीजे आए, तो उसका मतलब ये अगर हम जीत गए तो लोग हमारी बातों का समर्थन कर रहे हैं। इसी को अगर मैं इस तरीके से अगर सवाल को पूछूं, क्या राजनीति का मतलब, क्या राजनेता होने का मतलब क्या सिर्फ चुनाव जीत लेना और चुनाव में जीत हासिल कर लेना ही है, या ऐसी नीतियां बनाना है जिसे पूरा देश खुले मन से स्वीकार करे, जिसके बाद ना देश के किसान को आंदोलन करने की जरूरत पड़े, ना किसी को सड़क पर उतरने की जरूरत पड़े और पूरा देश कहे कि हाँ वाकई कुछ हुआ है?
नहीं नहीं, मैं हर चीज़ को चुनाव से जोड़कर नहीं देखता हूँ, लेकिन लोकतंत्र में चुनाव तो एक परीक्षा है।
हम्म।
और उस परीक्षा के माध्यम से सरकार की नीतियों की मोहर लगती है जनता की, तो इसलिए चुनाव को माइनस करके भी नहीं देखा जा सकता। लेकिन जैसा मैंने आपको पूर्व में बताया कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब हम सुधार की ओर बढ़ते हैं तो पुरानी परंपराओं से, पुरानी लीक से हटना आम लोगों के बस की बात नहीं होती। सरकार अच्छी वही होती है जो देश की नब्ज को पहचाने और देश के भविष्य की दृष्टि से उसके पास कोई रोड मैप हो। आज जो कानून लाया गया है, यह कानून कुछ लोगों को थोड़ा आज खराब लग सकता है, कुछ लोगों को राजनीतिक दृष्टि से खराब लग सकता है, कुछ लोगों को मोदी विरोध के कारण खराब लग सकता है, लेकिन यह कानून आने वाले कल में देश की खेती को समृद्ध करने वाला है। खेती का योगदान बढ़े देश के जीडीपी में, इसको सुनिश्चित करने वाला है और इन कानूनों के माध्यम से देश के भविष्य की पीढ़ी और पढ़े लिखे नौजवान एग्रीकल्चर की ओर आकर्षित होंगे, महंगी फसलें उत्पादित करेंगे, वैश्विक मानकों के अनुसार खेती करेंगे, गांव में फूड प्रोसेसिंग करेंगे, एक लाख करोड़ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है उसका उपयोग गांव में अधोसंरचना के लिए करेंगे। और मैं समझता हूं कि देश को आगे बढ़ाने में और आत्मनिर्भर बनाने में कृषि के क्षेत्र में और गांव के क्षेत्र की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में इन कानूनों का एक बड़ा योगदान होगा। और मैं आपके माध्यम से किसानों को कहना चाहता हूं कि वो अपनी दृष्टि से न देखें, लेकिन आने वाले पचास वर्षों में हिंदुस्तान की खेती को कहाँ ले जाना है उस दिशा में ये मार्ग प्रशस्त करने वाला कानून है। इसलिए उनको चिंतन करना चाहिए, मनन करना चाहिए और सकारात्मक दृष्टिकोण से अपने भविष्य की पीढ़ी के उत्थान के बारे में सोचना चाहिए।
सर, जब ये आंदोलन शुरू हुआ तो कुछ लोगों ने कहा कि ये विरोधी हैं, उनकी तरफ से किसानों को बहला फुसला दिया गया है। फिर कहा गया कि ये अलगाववादी लोग हैं, फिर कहा गया कि खालिस्तानी हैं, फिर कहा गया कि विदेशी ताकतें जो है वो इसके पीछे हैं। नेताओं ने ऐसी बातें कही। तो आप आज की तारीख में अगर मैं पूछूं आपसे, आप इस पूरे आंदोलन को किसका आंदोलन मानते हैं?
मैंने पूर्व में ही आपको कहा, मैं पंजाब के किसानों को बहुत सम्मान की दृष्टि से देखता हूँ। हरित क्रांति के समय देश को खाद्यान्न की दृष्टि से आत्मनिर्भर बनाने में पंजाब के किसान भाइयों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है और देश उनके योगदान का ऋणी रहेगा, ये मैं मानता हूँ, भारत सरकार मानती है, हमारे प्रधानमंत्री जी मानते हैं और भारतीय जनता पार्टी भी मानती है।
और इसलिए आ, मैं जब किसान आंदोलन और किसान यूनियन के साथ बात कर रहा हूँ तो मैं यह मानता हूँ कि वो किसान के प्रतिनिधि हैं और मैं किसान प्रतिनिधियों से किसानों के भले के लिए ही बात कर रहा हूँ। मैंने कभी नहीं कहा कि उस आंदोलन के पीछे कौन है, लेकिन मीडिया ने ये दिखाया कि उस आंदोलन में ऐसे लोग भी हैं जो तमाम सारे देशद्रोही मामलों में, हिंसा फैलाने वाले मामलों में जेल में बंद हैं, उनको रिहा करने की मांग वहाँ से हो रही है। ये भी मीडिया ने दिखाया कि वहाँ देश विरोधी ताकतें सक्रिय हैं। ये भी मीडिया दिखा रहा है आ, किसान आंदोलन में इस प्रकार के तत्व हैं जो तत्व किसानों की अगुवाई कम कर रहे हैं और सरकार का विरोध ज़्यादा करने में उनकी दिलचस्पी है। हमने किसानों पर किसी भी प्रकार का आरोप प्रत्यारोप नहीं लगाया। आप प्रारंभ दिन से मेरे वक्तव्यों को उठाकर देख सकते हैं, लेकिन मीडिया के माध्यम से जो बात आती है वो देश में चर्चा का विषय तो बनती है।
जी। सर, मीडिया ये भी दिखा रहा है कि किसान वहाँ जो लंगर लगा रहे हैं उसमें बहुत सारे लोग जो हैं, जो आसपास के लोग भी हैं, उनको भी खाने को मिल रहा है। वो लोग भी खुशी खुशी आके आसपास के लोग जो हैं ये बयान भी देते हैं कि अब तक जितने ऐसे आंदोलन हुए थे उसमें दुकानें अक्सर लूट ली जाती थी, लेकिन आसपास के छोटे दुकानदार हैं वो कहते हैं कि नहीं, ये तो बहुत अच्छे तरीके से आंदोलन को चलाया जा रहा है और इस तरीके से अगर आंदोलन चलेगा तो हम लोग इनके साथ खड़े होंगे। बाकी की जो अलग-अलग संस्थाएं हैं या जो जत्थेबंदियां हैं वो जाकर उनको समर्थन देती हैं, ये भी मीडिया दिखाता है। अ, सरकार क्या सिर्फ उसी पक्ष को देख रही है, इस पक्ष को भी देख
नहीं, हम तो सिर्फ किसान के पक्ष को देख रहे हैं और मैं इस बात के लिए किसान यूनियन को और आंदोलन में शामिल लोगों को हृदय से बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने तमाम सारे ऐसे तत्वों को अलग थलग करने की कोशिश की है जो किसान आंदोलन को बदनाम करना चाहते हैं, किसान के कंधे पर रखकर अपने विचार की बंदूक चलाना चाहते हैं और उन्होंने आंदोलन को यूनियन ने बहुत अनुशासित बनाए रखा है।
हम्म।
इसके लिए मैंने पहले भी आभार प्रकट किया था और आज भी मैं जब भी कहीं भी सार्वजनिक मंच पर इस प्रशंसा को करता ही हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले समय में किसान यूनियन विचार करेंगी, मुद्दों को तय करेंगी, मुद्दों पर बात करेंगी और हम लोग समाधान के रास्ते ढूंढने में सफल होंगे।
अ, मंत्री महोदय, एक और इसमें सवाल है कि जिन लोगों को अलग थलग किया, जो लोग ऐसे थे जो इस पूरे आंदोलन को खराब करने की कोशिश कर रहे थे, किसान यूनियन के नेता कहते हैं कि हमने उठाकर उन्हें दिल्ली पुलिस के हवाले किया। दिल्ली पुलिस इनडायरेक्टली या डायरेक्टली गृह मंत्रालय के तहत आती है, उन लोगों पर क्या कार्रवाई की गई? ये एक ऐसा सवाल है जो किसान नेता भी जानना चाहते हैं कि उसमें क्या प्रोसीडिंग्स हुई हैं, क्या उन पर कोई मामले दर्ज किए गए हैं, कोई कानूनी कार्रवाई हुई है?
मुझे उस मामले में मतलब मालूम नहीं है और मैं जानकारी लेने की कोशिश भी नहीं किया हूँ। कुल मिला के मेरी ड्यूटी है कि किसान को किसान की दृष्टि से देखूं, खेती किसानी और किसान समृद्ध हो इस दिशा में काम करूं। किसान अगर आंदोलनरत है तो मैं उनसे चर्चा करूं और किसान को भगवान की तरह देखना, यह सरकार ने मुझे दायित्व दिया है और मैं इस दायित्व को पूरा कर रहा हूं।
ये जो दायित्व है इसमें जिस तरीके से आप इसे निभा रहे हैं, बहुत खूबसूरती के साथ आप निभा रहे हैं। आप पांच छह चरण की बातचीत के बाद आप लगातार ये कहते आए हैं कि सौहार्दपूर्ण माहौल में ये बातचीत हुई। आपके बयान लगातार पूरे देश ने सुने हैं, विदेशों में भी सुनाई दिए हैं। पंजाब की आप पर्टिकुलर जब बात करते हैं, पंजाब का जो मंडी बोर्ड का सिस्टम है उसको बहुत सारे विशेषज्ञ भी मानते हैं कि वो बहुत खूबसूरती से वहाँ चल रहा है। जहाँ मंडी बोर्ड को मिलने वाला टैक्स ग्रामीण विकास के लिए खर्च किया जाता है या गाँव में सड़कों के विकास के लिए खर्च होता है। पंजाब के किसान की एक फिक्र ये भी है कि अगर हमारी मंडियां टूटती हैं तो वो सिस्टम कहीं ना कहीं, या मंडी ओपन हो जाती है और कुछ वक्त के बाद अगर वो मंडियां खत्म हो जाती हैं तो कहीं ना कहीं वो सारे का सारा स्ट्रक्चर भी कहीं ना कहीं तहस नहस ना हो जाए।
देखिए, ए, एक चीज़ समझने की ज़रूरत है कि जब देश में कृषि उत्पादन को बेचने की कोई व्यवस्था नहीं थी, उस समय मंडी की कल्पना की गई थी कि कोई प्लेटफॉर्म हो।
हम्म।
उस समय की ज़रूरत के मुताबिक वो सोच उचित था, लेकिन आज मंडियां कितनी भी अच्छी हों, लेकिन मंडियां किसान को फ़ायदा देने का साधन नहीं है। पंजाब और हरियाणा में मंडियों का नेटवर्क अच्छा है, इससे कोई इनकार नहीं करता। वो मंडियां और सशक्त हों, इससे किसी का इनकार नहीं। विगत छः वर्षों में मंडियों को और सशक्त बनाने के लिए भारत सरकार ने भी करोड़ों रुपया राज्यों को दिया है और उनको समृद्ध बनाने के लिए, सुविधाएं बढ़ाने के लिए, खर्च करने के लिए साधन दिए हैं। और इसलिए हम लोग जब नया कानून बनाए तो हमने मंडियों को ख़त्म करने की बात कही ही नहीं। मंडियां राज्य के कानून से बनती हैं, मंडियां जैसी हैं वैसी ही रहेंगी, लेकिन हमने किसान को एक और विकल्प उपलब्ध कराया है। आप चाहो तो घर से बेचो, आप चाहो तो मंडी में जाकर बेचो। और उसके पीछे हमारी मान्यता यह है कि कुल मिला के जो भारी भरकम टैक्स जिसकी वसूली अप्रत्यक्ष रूप से किसानों से ही हो रही है, अगर कृषि उत्पादन पर वो टैक्स नहीं लगेगा तो उसका फ़ायदा किसानों को पहुंचेगा और किसानों को फ़ायदा होगा तो उससे उनकी माली हालत सुधरेगी। जहाँ तक मंडी का सवाल है तो मंडी राज्य के एक्ट से बनी है। अगर ये रिफॉर्म ठीक है और वो भी किसान के हित में सोचते हैं तो निश्चित रूप से जो मंडी टैक्स है तो वो किसान से ही क्यों वसूल किया जाना चाहिए? दूसरी जगह से दूसरे रास्ते भी राज्य सरकार खोज सकती है।
हम्म।
और अभी अगर देखेंगे आप तो पंजाब की मंडी का ही अगर उदाहरण लें हम तो पंजाब की मंडी से कितनी आय है उनकी?
जी।
पंजाब की मंडी में जो मंडी शुल्क है उससे 3600 करोड़ रुपया साल में आय होती है और 3600 में से 3400 करोड़ रुपया ये एफसीआई पेमेंट करती है, मतलब भारत सरकार उनको पेमेंट करती है।
जी। हम्म।
सिर्फ कुल मिला के 200 करोड़ का ट्रांजैक्शन है, तो वो 200 करोड़ से क्या क्या हो जाएगा? अगर 200 करोड़ वो छोड़ देंगे, क्योंकि एमएसपी पर खरीद होगी तो एफसीआई तो पेमेंट करेगी आपको, तो आपका कुल मिला के 200 करोड़ का नुकसान होता है।
हम्म। जी।
उससे इतना बड़ा रिफॉर्म हो जाए, किसान के जीवन में क्रांति आ जाए, इंस्पेक्टर राज और तमाम सारे बैरियर टूट जाएं, तो इससे ज़्यादा अच्छा सुशासन और क्या होगा? तिहत्तर साल बाद भी अगर हम सुशासन की दृष्टि से नहीं सोचेंगे तो कब सोचेंगे?
एनडीए में आपके सबसे पुराने सहयोगी रहे हैं पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल। उन्होंने ऐलान किया कि वो पद्म सम्मान वापस कर रहे हैं इस कानून के विरोध में। एक वक्त था जब प्रधानमंत्री ने अपना नामांकन दाखिल करने से पहले उनके चरण स्पर्श किए थे, आशीर्वाद लिया था। उन जैसा व्यक्ति तो उन जैसा नेता जब इस तरह से सम्मान वापसी कर रहा है तो उन्हें क्या हम टुकड़े टुकड़े गैंग गिने या सम्मान वापसी गैंग गिने या एनडीए के लिए एक बहुत बड़ी क्षति के तौर पर देखें?
देखिए, दरअसल क्या है, प्रकाश सिंह बादल साहब बहुत ही बड़े नेता हैं और उनका बहुत समर्पित जीवन है। मैं उनके विषय में कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन मैं अकाली दल के लोगों को ज़रूर ये कहना चाहता हूँ कि किसानों के नाम पर सियासत नहीं होना चाहिए। और कांग्रेस के लोगों को भी ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको भारतीय जनता पार्टी का विरोध करना है, सरकार का विरोध करना है, तो कांग्रेस का मंच लगाओ, हम जवाब देंगे। किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर क्यों अपना राजनीतिक स्वार्थ पूर्ण करना चाहते हो? तो दल कोई भी हो, लेकिन द, राजनीतिक दल को किसान के नाम पर सियासत नहीं करना चाहिए, किसानों को भ्रमित नहीं करना चाहिए। और पहले का इतिहास इस बात का साक्षी है कि जब जब जो जो लोग पावर में रहे हैं, जिन जिन दलों के लोग पावर में रहे हैं, इन रिफॉर्म का समर्थन करते रहें, इनकी रिकमेंडेशन पर अपना दस्तखत करते रहें, तो अब यू टर्न क्यों लेना चाहिए?
सर, क्या आपको लगता है कि 2014 के चुनाव में और 2019 के चुनाव में जो कांग्रेस डबल डिजिट का आंकड़ा क्रॉस नहीं कर पाई, थ्री डिजिट में नहीं आ पाई, वो वाकई इतनी ताकतवर है कि वो इतने सारे किसानों को इकट्ठा कर लेगी?
नहीं नहीं, वो कर नहीं पाई, लेकिन भ्रम तो खड़ा करने में योगदान दे ही रही है ना।
भ्रम खड़ा करने में तो उनका योगदान है ही। आज उनको अगर नैतिक रूप से वो राजनीतिक क्षेत्र में काम करते हैं और वास्तव में वो सर्वाइवल चाहते हैं और वो अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहते हैं, तो सबसे पहले उनको ये सुनिश्चित करना चाहिए कि 2019 में राहुल गांधी, सोनिया गांधी सब लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि ये हमारा मैनिफेस्टो है और इस मैनिफेस्टो के 17 नंबर पेज पर कृषि सुधार के बारे में लिखा गया है, हमारी सरकार बनेगी तो ये ये करेगी। जब 2017 में पंजाब का चुनाव हुआ, उसका मैनिफेस्टो देख लो, आप पार्टी का मैनिफेस्टो देख लो, तो उस समय आप इन सुधारों को करना चाहते थे। अब ये सुधार हो गए हैं तो आप इनका विरोध क्यों कर रहे हो? या तो आप आज झूठ बोल रहे हो या आप उस दिन झूठ बोल रहे थे। तो एक झूठ के लिए तो कांग्रेस के नेतृत्व को देश से माफी मांगना चाहिए ना कि भाई हमने उस समय झूठ बोला था, हम देश से माफी मांगते हैं, बड़ा गड़बड़ कानून है और अब हम इसका विरोध करते हैं।
एक सवाल इस कानून को लाने के तरीके पर भी उठता है कि कोविड में जब अब सरकार कह रही है कि जब चर्चा के लिए सब लोग कह रहे हैं कि चर्चा हो जाए, सरकार कह रही है कि कोविड है, कोरोना की वजह से अभी हम सत्र नहीं बुला सकते, विंटर सेशन नहीं होगा, जनवरी के आखिरी में एक सत्र बुलाया जाएगा। लेकिन ये कानून जब लाए गए, जिस रूप में लाए गए, कोविड के ही दिन चल रहे थे, ऑर्डिनेंस के जरिए ये कानून लाने की इतनी क्या एकदम से जरूरत आन पड़ी कि सरकार को ये लगा कि पहले ऑर्डिनेंस आ जाए और फिर हम कानून बनाते?
मैं जो लोग ऐसा पूछ रहे हैं मैं उनको कहना चाहता हूँ, ऑर्डिनेंस क्यों नहीं होना चाहिए? ऑर्डिनेंस करने का अधिकार क्या केंद्र सरकार को नहीं है?
नहीं, अधिकार, अधिकार है जी, लेकिन ऑर्डिनेंस के जरिए ही क्यों सीधा?
क्या राज्य सरकार को नहीं है? नहीं नहीं, सवाल इसका है ना कि मतलब आ, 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 अब मैं उनसे ये पूछता हूँ कि आप तो क्लॉज पर आओ ना, ऑर्डिनेंस कब आया कब नहीं आया, कानून कब बना नहीं बना, मैं विचार व्यक्त कर पाया नहीं कर पाया, ये अलग प्रश्न है।
हम्म,
कानून का कौन सा प्रावधान ऐसा है जो किसानों का नुकसान करता हो, उस पर बहस क्यों नहीं होती? लोकसभा में चार घंटा चर्चा हुई, किसी ने बिंदु नहीं उठाया। राज्यसभा में चार घंटे चर्चा हुई तो किसी ने बिंदु नहीं उठाया।
लेकिन वहां आपके विरोधी कहते हैं कि जी आपने वहां वोटिंग ही नहीं कराई, वोटिंग कराते तो कुछ और नतीजा होता।
नहीं, वोटिंग वोटिंग होती तो आप सीट पर बैठते तो वोटिंग होती, आप सीट पर नहीं थे, आप उपाध्यक्ष की आसंदी पर थे और आप लोकतंत्र को कलंकित करने वाली घटना कर रहे थे, क्योंकि आपको मालूम था कि इस बिल के समर्थन में पूरा सदन है, इनको वोट मिलने वाले नहीं है।
हम्म,
तो चार लोगों ने मिलकर उसको कर दिया। जब चार घंटे तक बहस चली तो आप बोलो ना, क्या बोला आपने? प्रोसीडिंग तो सार्वजनिक है, राज्यसभा की प्रोसीडिंग, उसमें आपने कौन सा तथ्य रखा जिस पर विचार किया जाना चाहिए?
तो मंत्री महोदय, अभी जब सरकार इतनी मजबूती से इन चीजों को प्रस्तुत कर रही है, कोविड के दौरान ही वो सेशन भी आया जिसमें कानून बने हैं, तो इस कोविड के दौरान अब तो हालांकि हालात कंट्रोल में हैं, इस पर चर्चा के लिए फिर सत्र क्यों नहीं? इस पर चर्चा भी हो जानी चाहिए खुली।
नहीं नहीं, चर्चा हुई ना, लोकसभा जब चली तो चार घंटा चर्चा हुई।
नहीं, अभी अभी विंटर सेशन की जो बात हो रही थी, सब लोग कह रहे थे कि आप विंटर सेशन बुला लीजिए एक, उसमें इस पर खुलकर बातचीत हो जाए।
नहीं नहीं, अरे भाई इस पर बातचीत हो चुकी, रोज रोज थोड़ी किसी कानून पे बातचीत होती है। अब तो ये लोग कहने लगे कि धारा तीन सौ सत्तर पे दोबारा बातचीत कर लो, तीन तलाक पे दोबारा बातचीत कर लो, जीएसटी पे दोबारा बातचीत कर लो, ऐसा थोड़ी होता है।
सरकार को ऐसा ही क्यों लगता है कि ये ये सारी पीछे की चीजें आ जाएंगी सामने?
भारत सर भारत भारत सरकार संसद के बनाए हुए कानूनों के अनुसार चलती है। भारत के संविधान के प्रति भारत सरकार की प्रतिबद्धता है, पूरे देश की प्रतिबद्धता है। देश में सर्वोच्च सदन कानून बनाने वाला संसद है। संसद ने कानून पारित कर दिया, अब कुछ लोग बोलते हैं कि दोबारा चर्चा कर लो। अरे भाई पहली प्रोसीडिंग उठा के देख लो ना, तो अब उस समय कौन सा तीर मार लिया था आपने।
मंत्री महोदय, आप इस वक्त जस ब्रॉडकास्टिंग के जरिए विदेशों में हमारे जो लोग रहते हैं, प्रवासी भारतीय जो हैं, उनसे सीधा रूबरू हो रहे हैं। विदेशों में जगह जगह पर प्रदर्शन हुए, किसानों के हक में प्रदर्शन हुए, किसानों के अधिकार की बात को लेकर, और सरकार से कहा जा रहा है जगह जगह कि आप किसानों से बात कीजिए, मसला सुलझाइए। उन लोगों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं देश में रहने वाले किसान और दुनिया भर में रहने वाले भारतीय, उन सब के प्रति सम्मान व्यक्त करते हुए उनको ये अनुरोध करना चाहता हूँ कि वो मीडिया के माध्यम से, सरकार के माध्यम से, जहाँ वो निवास करते हैं उस भारतीय एम्बेसी के माध्यम से इन कानूनों के प्रारूप को मंगाकर पढ़ें। और मैं समझता हूँ कि अगर वो देश से बाहर रह रहे हैं तो कई देश तो ऐसे हैं जो टेक्नोलॉजी के मामले में, उदारता के मामले में, रिफॉर्म्स के मामले में भारत से आगे चल रहे हैं। तो जब वो पूरा कानून पढ़ेंगे तो उनके ध्यान में आएगा, क्योंकि जो व्यक्ति देश के बाहर भारत का प्रतिनिधित्व कर रहा है और अपना काम धंधा कर रहा है, उस हर भारतीय के मन में है कि भारत भी उतनी तेज़ी से आगे बढ़े जितनी तेज़ी से दुनिया आगे बढ़ रही है। और देश को आगे बढ़ाना है तो रिफॉर्म करना पड़ेंगे, रिफॉर्म करना पड़ेंगे तो कठोर निर्णय होंगे, कठोर निर्णय होंगे तो कड़वे घूंट पीना पड़ेंगे, और कड़वे घूंट अगर पिएंगे तो आने वाले कल में भारत प्रतिस्पर्धा में आगे होगा और दुनिया की प्रतिस्पर्धा में श्रेष्ठ राज्य राष्ट्र के रूप में वो स्थापित हो सकेगा। मुझे पूरा भरोसा है कि जब सारे रिफॉर्म्स को आप पढ़ लेंगे तो आपके मन में क्लियरिटी आ जाएगी कि ये किसान को समृद्ध बनाने वाले कानून हैं। खेती और किसानी की ओर नई पीढ़ी भी आकर्षित हो, टेक्नोलॉजी से जुड़े, और वैश्विक मानकों के अनुसार खेती करे और हमारा उत्पाद सारी दुनिया में एक्सपोर्ट हो सके, ये उन सब लोगों की भी इच्छा है और इसके मार्ग को प्रशस्त करने के लिए ये कानून है। तो सभी ऐसे भारतीयों को मैं कहना चाहता हूँ जो दूरस्थ देशों में निवास कर रहे हैं कि वो इन एक्टों को पूरा पढ़ के, मनन करके, अगर कोई कन्फ्यूजन है तो उस कन्फ्यूजन को एम्बेसी से दूर करके और उसके बाद अपना मत बनाएंगे तो भारत का हित होगा।
किसानों को एक और संशय है कहीं ना कहीं कि कड़वा घूंट जो आप बात कर रहे हैं कि कड़वा घूंट तो किसान पी ले और ऊपर की मीठी मलाई जो है वो कॉरपोरेट के हिस्से न चली जाए।
मोदी जी के रहते हुए कोई भी कानून हमेशा गांव गरीब किसान की समृद्धि के लिए ही होगा। जब कॉरपोरेट के क्षेत्र में भी कोई रिफॉर्म किया जाता है तो हमारी सरकार में यह हमेशा ध्यान रखा जाता है कि इस रिफॉर्म का प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष रूप से गरीब की समृद्धि पर क्या प्रभाव पड़े। और इसलिए आ, मोदी जी ने जब कृषि के क्षेत्र में कानून बनाया है तो उससे किसान का ही हित होने वाला है, किसान को ही लाभ होने वाला है, कॉरपोरेट्स को लाभ नहीं होने वाला है। लेकिन देश एक दूसरे का पूरक है, किसी को किसी से अलग नहीं किया जा सकता। हम सब जानते हैं कि एक किसान, मैं भी किसान हूँ, मैं गेहूं का उत्पादन तो कर सकता हूँ, लेकिन आटा बनाने वाला तो फ्लोर मिल का मालिक ही होगा। मैं उत्पादन करूँगा और अगर फ्लोर मिल पर आटा नहीं पिसेगा और मार्केट में नहीं जाएगा तो मेरा माल खरीदेगा कौन?
एक सवाल ये भी उठता है कि जो संविधान के विशेषज्ञ हैं वो ये भी कहते हैं कि विषय का बड़ा इसमें मसला है कि खेती जो है वो राज्यों का विषय है। आपने उसको मार्केटिंग और विपणन से जोड़कर शुरुआत में जो आपका बयान आया था कि ट्रेड एंड कॉमर्स के लिए हम लोग ये पूरे लॉज बना रहे हैं और आज उसका विरोध जो है वो किसान कर रहा है, तो इसको लेकर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी बहस जो है वो चल रही है कि क्या कहीं ना कहीं फेडरल स्ट्रक्चर तो नहीं कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट ज़्यादा उसमें इन्वॉल्वमेंट करना चाह रही या उसको कहीं तहस नहस तो नहीं करना चाह रही?
देखिए, मोदी जी जब प्रधानमंत्री बने तो फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन आई और उस रिकमेंडेशन में यह था कि राज्यों को अभी बत्तीस प्रतिशत पैसा दिया जाता है, इसको बढ़ाकर बयालीस किया जाना चाहिए।
जी।
एक सरकार बत्तीस के स्थान पर बयालीस प्रतिशत पैसा देने की रिकमेंडेशन को स्वीकार करे, ये आमतौर पर संभव नहीं होता, क्योंकि पैसा हमारे हाथ में रहेगा तो हम अपनी योजनाओं को चला सकेंगे और उससे अपने राजनीतिक दृष्टि से भी कई योजनाओं को संवर् संवर्धन कर सकेंगे।
जी।
लेकिन मोदी जी ने यह देश संघीय ढांचे को के आधार पर चलने वाला देश है। हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था में निश्चित रूप से राज्य और केंद्र दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। इसलिए प्राइम मिनिस्टर ने सबसे पहले ये कहा कि नहीं, बत्तीस के स्थान पर बयालीस परसेंट पैसा राज्यों को देना चाहिए। ये प्रधानमंत्री मोदी जी की राज्यों के प्रति जो प्रतिबद्धता है वह इसको प्रदर्शित करता है। भारतीय जनता पार्टी के रूप में भी अगर देखेंगे तो हमेशा हमारा ये चिंतन रहा है कि अगर गांव मजबूत होगा तो राज्य मजबूत होगा और राज्य मजबूत होगा तो देश मजबूत होगा। और इस धारा के आधार पर हम लोग राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं। और लगातार जब भी ऐसी परिस्थिति आई तो राज्यों से पूरा विचार विमर्श किया गया। जहाँ तक इन कानूनों का सवाल है, ट्रेड एंड कॉमर्स एक्ट वाला, इससे पहले भी जब यूपीए सरकार थी तो एपीएमसी का मॉडल एक्ट प्लानिंग कमीशन ने जारी किया।
जी।
हम लोग आए तो हम लोगों ने पाँच वर्ष तक कई बार राज्यों को आग्रह किया। राज्य के साथ कई प्रकार की ऐसी परिस्थितियां रहती हैं कि जितने बड़े रिफॉर्म की अपेक्षा की जानी चाहिए राज्यों को कठिनाई होती है। और अच्छी केंद्र सरकार वही होती है जो राज्य कर पाने में कठिनाई अनुभव करते हों तो केंद्र उस मामले में कड़वा घूंट पिए और अलोकप्रिय निर्णय करे।
हम्म।
लेकिन केंद्र सरकार का अलोकप्रिय निर्णय तो हो सकता है, लेकिन आने वाले कल में उसका परिणाम जितना लोकप्रिय होगा उसका फायदा देश के एक एक किसान को होएगा।
कृषि मंत्री के रूप में, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री के रूप में नरेंद्र तोमर जी को ये लगता है कि एक बहुत बड़ा चैलेंज उनके लिए पर्सनली कितना बड़ा है और पूरी केंद्र सरकार के लिए, अगर हम इसे दो हिस्सों में बांटकर देखें, क्योंकि चैलेंज जो चैलेंज है वो केंद्र सरकार के लिए भी है। कृषि मंत्री के तौर पर आप क्या देखते हैं, कितना बड़ा रहेगा खुद के कार्यकाल के रूप में? क्या आप ऐसे खुद को परिभाषित कराना चाहेंगे कि उस वक्त में कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर थे जिनके वक्त में इतना बड़ा आंदोलन हुआ, या आप ये लिखवाना चाहेंगे कि किसान बहुत खुशी-खुशी अपने घर लौटे और नरेंद्र तोमर उस वक्त कृषि मंत्री थे?
देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ।
जी।
कार्यकर्ता होने के कारण मैं सांसद बना और भाजपा की सरकार थी इसके कारण मैं मंत्री बना।
जी।
और मंत्री रहते समय मुझको मेरे प्रधानमंत्री ने कृषि मंत्रालय की जवाबदारी दी, इसे मैं अपना सौभाग्य मानता हूँ। मैं अपने कार्यकाल में रिफॉर्म का साक्षी बन सका, यह भी मेरे जीवन के लिए एक बड़ी उपलब्धि है।
जी।
जहाँ तक किसान आंदोलन का सवाल है तो निश्चित रूप से मेरी मान्यता है कि किसान हमारे देश की रीढ़ है, किसान हमारे देश का मान और सम्मान है, किसान अन्नदाता है। किसान के साथ सम्मान और संवेदना को रखते हुए सरकार की वार्ता चलेगी और वो सफलता के सोपान तक पहुंचेगी।
कब तक हम मान के चलें, अभी 2020 जाने वाला है, 2021 की शुरुआत होने वाली है, क्या एक प्लान आपने, एक डेडलाइन फिक्स की अपने एंड से कि अब इस तारीख तक तो हम इस मसले को सुलझा लेंगे?
देखिए, जब दो पक्षों के बीच में बातचीत होती है तो दोनों पक्षों को थोड़ा-थोड़ा आगे बढ़ना पड़ता है और केंद्र सरकार ने अपनी तरफ से एपीएमसी और एपीएमसी के बाहर प्राइवेट मंडी दोनों पर राज्य सरकार टैक्स लगा सके, इस प्रकार के परिवर्तन का विचार करने के लिए हम तैयार हैं।
जी।
ये हम लोगों ने प्रस्ताव किसान यूनियन के समक्ष भेजा है। विवाद के निपटारे के लिए हम लोगों ने एसडीएम को तय किया था। हमें लगता है कि एसडीएम ठीक है और अभी आप देख रहे होंगे कि मध्य प्रदेश के ही कल ग्वालियर का निर्णय हुआ, जबलपुर में हुआ, होशंगाबाद में हुआ, सब जगह 24 और 48 घंटे के बीच में किसान को एसडीएम न्याय दे रहे हैं। लेकिन यूनियंस को लगता है कि न्यायालय का भी अधिकार होना चाहिए, तो हमने प्रस्ताव दिया कि न्यायालय में अगर किसान जाना चाहता है तो हम उस पर भी विचार करने के लिए ओपन है। सामान्य तौर पर आज़ादी के 73 साल हो गए। अब हमको जो नीतियाँ बनाना चाहिए वो नागरिकों पर विश्वास करके ही बनाना चाहिए।
जी।
और अगर नागरिकों पर ही अविश्वास हम करते रहेंगे तो फिर हम जैसा आगे बढ़ना चाहते हैं वो नहीं बढ़ पाएंगे। और इसलिए हम लोगों ने ये कोशिश की थी कि कोई भी आ, इंस्पेक्टर और लाइसेंस ये सब झंझट न रहें और किसान की उपज का खरीद बिक्री का इंटर स्टेट ट्रेड आसानी से हो सके और देश में आवाजाही पर कहीं भी रोक न रहे, तो हम लोगों ने तय किया था कि भाई पैन कार्ड पर खरीद की जानी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो लोगों को लगता है कि किसान यूनियन को कि भाई पैन कार्ड तो कोई भी ले लेगा और बाद में कोई धोखा दे गया तो कहाँ पकड़ेंगे। तो हमने कहा आपको लगता है ट्रेडर का रजिस्ट्रेशन किया जाना चाहिए, तो हम इस पर भी विचार करने के लिए तैयार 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 हैं।
संशोधन के लिए आप कुल मिलाकर तैयार हैं।
फराली के मामले में उन लोगों की एक आपत्ति थी तो हमने कहा उसका भी समुचित समाधान करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी एक्ट के बारे में भी उन लोगों की कुछ शंकाएं थी तो हमने कहा उस पर भी हम लोग समाधान करेंगे। तो मैं समझता हूँ जहाँ किसान से संबंधित कोई भी विषय है वहाँ सरकार विचार करने को तैयार है। हमने उनको ऑफर दे दिया है, वो विचार पूर्वक उस पर जब टिप्पणी करके हमारे को भेजेंगे और तारीख तय करेंगे तो मुझे लगता है कि जल्दी जल्दी बात होगी और समाधान होगा।
कोई तारीख आपने मन में सोची कि नए साल में एक तोहफा या तो केंद्र की तरफ से किसानों को या किसानों की ओर से केंद्र को, या दोनों मिलकर कोई पूरे देश को एक नया संदेश दे दें?
देखिए दर देखिए दरअसल दोनों पक्षों के बारे में अगर मुझको निर्णय करने का अधिकार दे दो तो मैं तो बड़े दिन को ही कर दूं, अटल जी के जन्मदिन पर ही।
जी जी
लेकिन क्या है कि मैं अपना तो तय कर सकता हूँ, लेकिन यूनियंस का यूनियन को तय करना है, इसलिए कोई तिथि मैं आज दे दूं इसके लिए मैं अपने को सक्षम नहीं पाता।
जी।
लेकिन मुझे पूरी आशा है कि बातचीत सकारात्मक होगी, सौहार्दपूर्ण वातावरण में ही होगी और हम लोग किसान के हित में मार्ग समाधित करने की कोशिश में सफल होंगे।
एक आखिरी सवाल, संसद में जब आपके विपक्षियों ने संसद के परिसर में धरना दिया था तो प्रधानमंत्री जी ने राज्यसभा के स्पीकर को कहा था कि आप उनके लिए, उप सभापति को कहा था कि आप सुबह उस, उनके लिए चाय लेकर जाइए, उनसे मिलकर आइए। हालांकि उसके बाद जो वो एक अलग एपिसोड है, क्या आपको कभी ऐसा कहा जाता है कि आप भी जाकर एक बार टीकरी बॉर्डर या सिंघू बॉर्डर एक बार जाकर एक बार दौरा ही कराइए किसानों के हालात जो हैं उन्हें देख आइए,
नहीं नहीं, मैं बात करता रहता हूँ किसानों से और जो यूनियंस के लीडर्स हैं उसको मैं और मेरे ऑफिसर अफसर हैं उनसे बातचीत करते रहते हैं।
क्योंकि आपने कहा था कि हम संवेदनशीलता से इसको देख रहे हैं।
वहाँ पर सुरक्षा के, स्वच्छता के सारे जो इंतजाम मौलिक आवश्यकताओं के होने चाहिए वो केंद्र सरकार भी ध्यान दे रही है और हरियाणा सरकार को भी कहा गया है कि जहाँ इंसान है वहाँ इंसानी सहूलियतें देने का जो फ़र्ज सरकार का है उसे पूरा करना चाहिए।
मंत्री जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए, आपने वक्त दिया हमें, हमारे उन सवालों का जवाब दिया जो लोग भी जानना चाहते थे। ये लोगों के सवाल थे जो लोग आपसे जानना चाहते हैं, पूरा देश ही नहीं पूरी दुनिया में लोग इसे सुनना चाहते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए, बहुत धन्यवाद सर।
ਸੋ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਮੰਤਰੀ, ਕਿਸਾਨ ਭਲਾਈ ਮੰਤਰੀ Narendra Singh Tomar ਸਾਹਿਬ, ਸਵਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੀਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਸੀਗੇ, ਜਵਾਬ ਤੋਮਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਤੋਮਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਹੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਲਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਵਿਊਅਰਸ, ਦਰਸ਼ਕ ਤੈਅ ਕਰਨਗੇ। ਇਸ ਖਾਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ, ਧੰਨਵਾਦ।